पुष्य नक्षत्र जो कि 27 नक्षत्रों में सबसे विशेष और सबसे बड़ा नक्षत्र माना जाता है, ऐसी मान्यता है। इस दिन किया गया कोई भी विशेष उपाय, पूजा पाठ, दान पुण्य, नए कार्य की शुरुआत और कुछ विशेष खरीदारी जो है भाग्य की रेखाओं को चमका सकती है। इस मई महीने में कितनी तारीख को यह हो रहा है, इस वीडियो में यही जानकारी लेंगे। जैसे कि शास्त्र प्रमाण कहता है, नक्षत्रों में पुष्य नक्षत्र सबसे श्रेष्ठ नक्षत्र होता है। यह मंगलवार, गुरुवार, बुधवार, रविवार को पड़े ना तो यह अपने आप में अद्भुत हो जाता है। मई महीने में पड़ रहा है, बैसाख का महीना रहेगा तो यह अपने आप में अद्भुत हो जाएगा। श्री रामचंद्र जी का जन्म भी पुष्य नक्षत्र में माना गया था। यह नक्षत्र किसी भी नए कार्य की शुरुआत के लिए, खरीदारी के लिए, किसी शुभ काम को करने के लिए बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। तो आप सभी भी किसी वाहन को खरीदने के लिए, किसी नई शुरुआत को करने के लिए, जैसे दुकान खोलना और कोई जो है विशेष जो कार्य आप करना चाहते हैं उसकी शुरुआत करना चाहते हैं, सोना चांदी खरीदना चाहते हैं, तो इस दिन माता लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु को प्रसन्न करने के लिए जरूर से लाएं और अपने घर में स्थिर लक्ष्मी का आप सभी वास करें। कुल मिलाकर पुष्य नक्षत्र अपने आप में सबसे श्रेष्ठ माना जाता है, सबसे उच्च स्वरूप में माना जाता है। 27 नक्षत्रों में सबसे श्रेष्ठ नक्षत्र स्वरूप में यह जाना जाता है। 2024 मई माह में पुष्य नक्षत्र प्रारंभ होगा 13 मई सोमवार के दिन। यह जो है पुष्य नक्षत्र सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट से शुरू हो जाएगा और इसका समापन 14 मई मंगलवार के दिन एक बजकर जो है पाँच मिनट के आसपास यह समापन की ओर होगा। ऐसे में यह पुष्य नक्षत्र उदया तिथि के अनुसार दुर्लभ संयोगों में मंगलवार के दिन 14 मई को हो रहा है। इस दिन गंगा सप्तमी का भी पावन पवित्र दिन रहेगा और अपने आप में कोई नया कार्य, कोई नए वाहन की शुरुआत, कोई दुकान खोलना और यह दिन विवाह के लिए भी शुभ माना जाता है गंगा सप्तमी का। तो इस दिन नए कार्य की शुरुआत करना पुष्य नक्षत्र में अपने आप में अद्भुत हो जाएगा। गंगा सप्तमी के दिन शुभ मुहूर्त जो है, जो कि अपने आप में अद्भुत हो रहा है, इस समय कोई कार्य की शुरुआत करते हैं तो आप निश्चित ही जीवन में सब सुख प्राप्त कर लेंगे। गंगा सप्तमी अर्थात चौदह मई मंगलवार के दिन ग्यारह बजकर तीन मिनट से सुबह के समय एक बजकर चौवालीस मिनट के आसपास कुल दो घंटे इकचालीस मिनट के मध्य में कोई शुभ काम करना, नई चीज़ की खरीदारी करना और विशेष तौर पर चने की दाल दान करना और पीले रंग की वस्तुओं का दान करना, केले वृक्ष का पूजन करना और हल्दी इत्यादि का दान करना और इन चीज़ों को घर पर लाकर माँ लक्ष्मी को समर्पित करना जीवन में दुख तकलीफ को दूर कर कर खुशियों के आगमन में सहायक रहेगा। इसका विस्तृत वीडियो कैसे पूजा करनी चाहिए, किस स्वरूप में इस दिन विधान है, इसका वीडियो जरूर से चैनल पर आएगा। अभी संक्षिप्त रूप से आप सभी को जानकारी मैंने देने के लिए यह वीडियो बनाया है। वीडियो उपयोगी रहते हैं तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कोई प्रश्न हो पूछ लीजिएगा। आपका अपना चैनल है पुष्य नक्षत्र का खूब लाभ उठाएं और कुछ श्रेष्ठ करने का प्रयत्न करें।